प्लस टू सी क्लास आज मैं आपको करवाने लगी हूँ इकोनॉमिक्स का chapter four industry features problem and policy जिसमें से पहले टॉपिक मैंने लिया है role of industry development role का मतलब बेटे इम्पोर्टेंस क्या है इंडस्ट्री की? सबसे पहले जो इम्पोर्टेंस है, अगर इंडस्ट्री है तो सबसे पहले उसका पॉइंट लिया गया है इंक्रीज इन प्रोडक्टिविटी इंडस्ट्री जो है उत्पादन को बढ़ाने में सहायता करती है। क्योंकि देखो, यहाँ पे कृषि क्षेत्र है, उसके साथ साथ जो है इंडस्ट्री क्षेत्र भी आता है, जिसमें काम जो है वो लेबर द्वारा, मशीनों द्वारा किया जाता है। जिससे क्या होता है कि मशीनों से अगर काम किया जाता है तो उत्पादन बढ़ता है, जिससे क्या होता है, देश का विकास होता है। तो इंडस्ट्री इसमें हेल्प करती है। दूसरा आता है डेवलपमेंट ऑफ़ एग्रीकल्चर। अगर आपके देश में एग्रीकल्चर में डेवलपमेंट होएगी तो क्या होगा? ज़्यादा जो सामान होता है वो हम क्या करते हैं, बाहर भेज देते हैं। जो कृषि का जो आपका कच्चा माल होता है, जैसे मैंने आगे भी बताया था एग्रीकल्चर चैप्टर में, गन्ना है, गन्ने को अगर वो उसका रस निकाल लेते हैं, जो छिलका बचता है इंडस्ट्री में उससे कागज़ बनाया जाता है। इसी तरह कई चीज़ें जो है कृषि की वो इंडस्ट्री में काम आती हैं। थर्ड आता है इंक्रीज इन नेशनल इनकम। इससे बेटे देखो हमारे देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। किस तरह से वृद्धि होती है बेटे? देखो इससे उत्पादन में वृद्धि होती है, उद्योगों के कारण कृषि पदार्थों के मूल्य में भी वृद्धि आ जाती है और नई नई जैसे खोजें होती हैं उसके कारण महँगी और नई वस्तुओं का उत्पादन संभव हो जाता है। इससे क्या होता है, हमारी राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। उसके आगे आता है इंक्रीज इन एम्प्लॉयमेंट। देखो क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है काफ़ी लोगों को रोज़गार देती है, उनको इनकम मिलती है, इनकम से उनका रहन सहन ऊँचा होता है, जिससे देश का विकास होता है। आगे आता है improvement in standard of living. जो लोग इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको पैसा मिलता है, पैसे से उनके रहन सहन में जो है सुधार होता है। और क्या होता है, अगर देश की ग्रोथ होगी तो देश की डेवलपमेंट होगी। आगे आता है increase in capital formation. Capital formation में क्या है, इंडस्ट्री को चलाना है तो जो भी पैसा लोग कमाते हैं तो फिर क्या करते हैं, इंडस्ट्री के लिए जो है कैपिटल तैयार करते हैं। किस तरह से, जैसे मशीनें आती हैं, इससे क्या होता है, देश का विकास होता है क्योंकि उत्पादन बढ़ता है। नेक्स्ट आता है रोल इन नेशनल डिफेंस। देखो कारखाने में ऐसे जो चीज़ें हमारे देश को चाहिए डिफेंस के लिए, जैसे कि जहाज़ तैयार करने हैं फिर उसके बाद आपके आ जाते हैं टैंक तैयार करने हैं और जैसे हथियार तैयार करने हैं, हेलीकॉप्टर तैयार, ये आदि चीज़ें जो है वो कौन तैयार करती है? इंडस्ट्री करती है। नेक्स्ट आता है लास्ट, ग्रोथ विथ स्टेबिलिटी। देखो इंडस्ट्री क्या लोगों को रोज़गार देती है, रोज़गार देने से लोगों का रहन सहन ऊँचा होता है, रहन सहन ऊँचा होने से आ, क्या होती है? इकोनॉमिक ग्रोथ होती है। इससे ये है कि लोगों का रहन सहन ऊँचा हुआ, ग्रोथ हुई, उससे हमारी नेशनल इनकम बढ़ती है। तो ये थे फीचर्स ऑफ इंडस्ट्री के फीचर्स भी हैं, रोल भी हैं, कि इम्पोर्टेंस भी हैं। Thank you.